पंछी सुर में गाते हैं, भंवरे गुनगुनाते हैं, घुंघरू बजाती है हवा।
90s के दौर का एक ऐसा चार्मिंग और खूबसूरत अभिनेता जिसके चेहरे में अजीब सी मासूमियत झलकती थी।
ऐसे मुस्कुराती है, यूँ फिजा बुलाती है, जैसे हो ये मेरी दिलरुबा।
पर्दे पर एक आम सा दिखने वाला यह अभिनेता bollywood के एक बड़े फिल्मी परिवार से ताल्लुक रखता था,
हमने न तुझे पहचाना, धोखा खा गए हम, तू निकला छुपा रुस्तम।
जहाँ एक और इनके पिता और एक बड़े भाई बहुत बड़े फिल्म प्रोड्यूसर थे, तो वहीं दूसरे बड़े भाई bollywood के दिग्गज अभिनेता रहे। इन्होंने भी अपने अभिनेता भाई की राह पकड़ी और फिल्म जगत में बतौर अभिनेता काम किया। तो बाद में दूसरे बड़े भाई और अपने पिता की तरह ही फिल्म निर्माता भी बने।
ऐसा न हो अरमान जाग जाए, सोए हुए तूफान जाग जाए।
लेकिन अफसोस की बात ये रही कि वो अपने दोनों भाइयों और पिता की तरह फिल्मी दुनिया में बड़ा मुकाम हासिल नहीं कर पाए। जल्द ही इनका करियर खत्म हो गया।
अखियां मिलाए कभी अखियां चुराए, क्या मैंने किया जादू, कभी घबराए कभी गले लग जाए, तेरा खुद पे नहीं काबू।
वो खुद अपने बारे में कहते हैं कि उन्हें जो भी मिला बहुत देर से मिला, जबकि उनके बड़े भाइयों को इंडस्ट्री में हर कदम पर कामयाबी मिली। जी हां, आज बात करेंगे बोनी कपूर और अनिल कपूर के छोटे भाई और बेहद ही चार्मिंग और प्रतिभावान अभिनेता संजय कपूर की, और इनके बारे में बताएंगे कुछ ऐसी बातें जो कि इससे पहले शायद ही आपने सुनी होंगी।
मेरे बस में नहीं मेरा मन, ओ मैंने कर देखे सारे जतन, कुछ ऐसी चली है पवन, आग लग जाएगी।
कैसे बोनी कपूर की वजह से खत्म हुआ उनका करियर, कैसे अनिल कपूर की वजह से संजय को कई सालों तक करना पड़ा संघर्ष, और ऐसी ही तमाम बातों से आज हम पर्दा उठाने की कोशिश करेंगे। बस आप बने रहिए film10ment के साथ, और अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब और Facebook page को फॉलो नहीं किया है तो जरूर कर लें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आलोक कुमार शुक्ला। फिल्म इंडस्ट्री के स्थापित कपूर परिवार से ताल्लुक रखने वाले बोनी कपूर और अनिल कपूर के छोटे भाई संजय कपूर का जन्म 17 अक्टूबर 1965 को मुंबई में हुआ था। मुंबई में ही उनकी पढ़ाई लिखाई हुई। संजय कपूर के पिता सुरेंद्र कपूर एक जाने माने फिल्म प्रोड्यूसर थे और इनका परिवार राज कपूर के परिवार के बेहद करीब था। इसीलिए संजय कपूर और राज कपूर के छोटे बेटे राजीव कपूर बहुत अच्छे दोस्त बन गए। और संयोग देखिए कि जिस तरह राजीव कपूर को अपने बड़े भाइयों की तरह कामयाबी नहीं मिली, ठीक उसी तरह संजय कपूर भी अपने बड़े भाइयों से काफ़ी पीछे रह गए। संजय जब छोटे थे तब उनके दोनों बड़े भाई इंडस्ट्री में काम कर रहे थे और एक अच्छा खासा नाम कर चुके थे। साल उन्नीस सौ सत्तासी में जब अनिल कपूर की फिल्म मिस्टर इंडिया ब्लॉकबस्टर साबित हुई, उसी समय संजय को भी फिल्मों में लॉन्च करने का प्लान बनाया गया। इसके लिए एक रोमांटिक फिल्म की स्क्रिप्ट तैयार की गई और फिल्म को शेखर कपूर डायरेक्ट करने वाले थे, जिन्होंने फिल्म मिस्टर इंडिया भी डायरेक्ट की थी। साल उन्नीस सौ नवासी में संजय कपूर को लेकर फिल्म प्रेम की शूटिंग शुरू हुई,
ये धरती ये अंबर जब से तेरा मेरा प्रेम है तब से।
लेकिन इसी दौरान बोनी कपूर और शेखर कपूर के बीच कुछ अनबन हो गई और फिल्म प्रेम अधर में लटक गई। बाद में सतीश कौशिक ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया। इस फिल्म में उनके अपोजिट तब्बू काम कर रही थी, लेकिन इस फिल्म को रिलीज होने में पूरे छह साल लग गए और जब ये फिल्म रिलीज हुई तब इस फिल्म का टॉपिक भी पुराना हो चुका था और ये फिल्म बुरी तरह से फ्लॉप हो गई। हालांकि संजय के लुक्स, उनके भोलेपन और फिल्म के गानों को दर्शकों ने काफी पसंद किया।
मैंने जी लिया मर लिया प्रेम कर लिया।
इस फिल्म के बाद संजय ने माधुरी दीक्षित के साथ इंद्र कुमार की फिल्म राजा में काम किया।
बस में नहीं है अरमा मुझे सीने से लगा किसमी आजा।
दोनों की जोड़ी को दर्शकों ने खूब प्यार दिया और ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई। फिल्म के गाने एवरग्रीन ब्लॉकबस्टर साबित हुए और आज भी सुने जाते हैं।
चैन मांगू ना करार मांगू, मैं तो सनम तेरा प्यार मांगू।
इसके बाद आई संजय की फिल्म कर्तव्य को भी अच्छा रिस्पांस मिला। संजय की इन दो फिल्मों ने उनके करियर को उड़ान दे दी थी। ऐसे में हर किसी को लगा कि bollywood में उनका करियर लंबा होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। शुरुआती सफलता मिलने के बाद संजय ने कई फ्लॉप फिल्में दी, जिससे उनका करियर ग्राफ गिर गया। संजय कपूर ने औजार और मोहब्बत जैसी फिल्में की, लेकिन उनकी ये फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कमाल नहीं कर पाईं।
आज साफ साफ ये कहना है, तेरे दिल में मुझे रहना है।
इसके बाद बतौर अभिनेता सफलता न मिलती देख संजय कपूर ने एक्टिंग छोड़ने का मन बना लिया और बतौर प्रोड्यूसर सलमान खान के साथ काम करने पर विचार करने लगे। इसी दौरान साल 1999 में संजय कपूर अपने बड़े भाई बोनी कपूर की ही होम प्रोडक्शन फिल्म सिर्फ तुम में नजर आए। इस फिल्म को गजब का रिस्पांस मिला। फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई और इस फिल्म ने संजय कपूर के एक्टिंग छोड़ने की मंशा पर विराम लगा दिया और उन्होंने आगे भी बतौर अभिनेता ही काम करने की सोची।
इश्क ने मेरी ऐसी
हालत की है न समझ में आए मैं क्या करूँ।
हालाँकि इस फ़िल्म से भी संजय के करियर को कोई बहुत ज़्यादा बूस्ट नहीं मिला, क्योंकि फ़िल्म सुपरहिट होने का सारा क्रेडिट इस फ़िल्म का संगीत और फ़िल्म की हीरोइन प्रिया गिल की मासूमियत ले गई। लेकिन संजय के पास कई फ़िल्मों के ऑफ़र ज़रूर आ गए, जिनमें से छुपा रुस्तम, कोई मेरे दिल से पूछे जैसी फ़िल्में ठीक ठाक रहीं। एलओसी कारगिल जैसी कुछ फ़िल्मों में उन्होंने साइड रोल भी किए। इसके बाद साल 2002 में आई फ़िल्म कयामत में इन्होंने नकारात्मक किरदार भी निभाया। फ़िल्म में उनकी भूमिका को तो पसंद किया गया, लेकिन फ़िल्म नहीं चली। इसी दौरान बोनी कपूर ने कुछ ऐसा किया जिससे संजय कपूर का पूरा करियर ही खत्म हो गया। दरअसल हुआ यूँ कि राम गोपाल वर्मा साउथ की एक सुपरहिट फ़िल्म का हिंदी रीमेक बनाने पर काम कर रहे थे, जिसके लिए वो संजय कपूर को साइन कर चुके थे। लेकिन फ़िल्म बनने में कुछ देरी हो गई और इसका फ़ायदा उठाते हुए बोनी कपूर ने इस फ़िल्म के हिंदी राइट्स खरीद कर फ़िल्म अनाउंस कर दी, जिसमें उन्होंने संजय कपूर की जगह सलमान खान को कास्ट कर लिया। आपको जानकर हैरानी होगी कि यह फ़िल्म थी तेरे नाम। जी हाँ, वही तेरे नाम फ़िल्म जिसने सलमान खान के डूबते करियर को फिर से जीवित कर दिया। लेकिन इस फ़िल्म को संजय कपूर करने वाले थे, जो कि अगर इस फ़िल्म को करते तो शायद उनका डूबता करियर भी बच जाता। लेकिन खुद के सगे भाई ने ही उनके साथ धोखा कर दिया। इसके बाद संजय कपूर ने एक प्रोडक्शन हाउस बनाया और वो अनिल कपूर को लेकर एक फ़िल्म बनाना चाहते थे। अनिल ने एक डायरेक्टर का नाम लिया और शर्त रखी कि अगर वो फ़िल्म डायरेक्ट करेगा तभी मैं काम करूँगा। संजय ने अनिल की वो शर्त भी मान ली और उस डायरेक्टर को राजी भी कर लिया। इसके बावजूद अनिल ने संजय को चार साल तक चक्कर लगवाए और उसके बाद उस फ़िल्म को करने से मना कर दिया। चार पाँच साल तक संजय ने इस फ़िल्म पर अपना टाइम खराब किया। तब संजय को समझ में आया कि दुनिया में कोई भी अपना नहीं है। इसके बाद भी संजय ने संघर्ष जारी रखा और साल 2014 में उन्होंने फ़िल्म प्रोड्यूस की, जिसका नाम था तेवर। इस फ़िल्म में उन्होंने अर्जुन कपूर को कास्ट किया। साथ ही संजय खुद भी दोबारा फ़िल्मों में काम करने लगे, लेकिन इस बार वो कैरेक्टर रोल्स और नेगेटिव रोल्स में ज़्यादा दिखाई पड़े। उन्हें दर्शकों से भरपूर प्यार मिला। अभिनय की दूसरी पारी में उन्होंने Mumbai the gangster, Mubaraka, mission Mangal, Zoya factor जैसी फ़िल्मों में काम किया। इसके अलावा वो छोटे पर्दे पर एक्टिव हो गए और उन्होंने दिल संभल जरा नाम के टीवी शो में भी काम किया। अगर बात करें उनकी पर्सनल लाइफ की तो उन्होंने महीप नाम की एक ज्वेलरी डिजाइनर से शादी की है। उनके दो बच्चे हैं, बेटी शनाया और बेटा जहान। बेटी शनाया बहुत ही जल्द bollywood में डेब्यू करने वाली है, जिसके बारे में करण जौहर अनाउंस भी कर चुके हैं। भले ही संजय कपूर को अपनी लाइफ में सब कुछ बहुत देर से मिला हो, भले ही उनके भाइयों ने उनका साथ न दिया हो, लेकिन उन्होंने अपने हर सपने को पूरा किया है। आज वो अपने परिवार और बिजनेस के साथ खुशहाल जीवन जी रहे हैं। film10ment की पूरी टीम संजय कपूर जी के उत्तम स्वास्थ्य और दीर्घ आयु की कामना करती है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक और शेयर करें। संजय कपूर जी के बारे में अपने विचार और उन पर फिल्माया गया आपका सबसे पसंदीदा गाना हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करने के लिए thanks button पर क्लिक करें और ऐसे ही वीडियोस को देखते रहने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही Facebook page को लाइक और फॉलो करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।